Hello friends, स्वागत है आपको हमारे इस upasana fashion चैनल में। दोस्तों, आज मैं आपको छठ पर्व के डिटेल्स की जानकारी दूंगी कि छठ पर्व का महत्व क्या है और कैसे मनाया जाता है। अगर आप भी चाहते हो छठ पर्व को करना तो इसे अवश्य पढ़ें। दोस्तों, इससे पहले कि अभी तक अगर आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें। दोस्तों, हिंदू धर्म में छठ पर्व का विशेष महत्व है। यह पर्व खासकर बिहार, झारखंड और उत्तर प्रदेश में मनाया जाता है। यह कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी से आरंभ होकर सप्तमी तक चलता है। इस साल यह पर्व 24 अक्टूबर से शुरू होकर 27 अक्टूबर को समाप्त होगी। यह पर्व को करने की प्रथा पुरुष और महिलाएं दोनों में होती है। यह पर्व बहुत ही हर्षोल्लास और आस्था के साथ मनाया जाता है। इस पर्व को करने के लिए जो महिला या पुरुष ठान लेते हैं वो चार दिन तक बिल्कुल ही सूर्य देवता की आस्था में डूब जाते हैं। तो दोस्तों, आइए मैं अब आपको इस पर्व की तिथि के बारे में बताती हूँ। 24 अक्टूबर नहाय खाय, 25 अक्टूबर खरना, 26 अक्टूबर संध्या अर्घ, 27 अक्टूबर सुबह का अर्घ। दोस्तों, यह पर्व नहाय खाय से शुरू होकर चार दिनों तक चलता है। नहाय खाय के दिन घर की सफाई कर स्वयं शुद्ध होकर और शुद्ध शाकाहारी भोजन के रूप में चावल और लौकी की सब्जी खाते हैं। दूसरा दिन होता है खरना का। इस दिन पूरे दिन भर उपवास रखकर शाम के समय गन्ने के रस या गुड़ से बने हुए चावल का खीर प्रसाद के रूप में खाया जाता है। तीसरा दिन होता है शाम का अर्घ्य। सूर्य षष्ठी, जो कि सूर्य षष्ठी होता है उस दिन। सूर्य षष्ठी को पूरे दिन भर उपवास रखकर शाम के समय डूबते हुए सूर्य का अर्घ्य देने के लिए पूजा की सामग्री को लकड़ी के डाल में रखकर घाट पर ले जाया जाता है। अर्घ्य देने के बाद घर आकर सारा सामान वैसे ही रख दिया जाता है और पूरी रात छठी मैया का गीत और व्रत कथा सुनना चाहिए। इससे शुभ फल की प्राप्ति होती है, मन शुद्ध होता है, शरीर शुद्ध होता है।
चौथा दिन होता है सुबह का अर्घ। सुबह सुबह उठकर जो भी महिला या पुरुष छठ व्रत का उपवास रखे रहते हैं, घर के परिवार, आजू बाजू के लोग, सब लोग घाट पर वैसे ही पूजा की टोकरी लेकर जाते हैं और उगते हुए सूर्य को पहली, उगते हुए सूर्य की पहली किरण को अर्घ देते हैं। इसके बाद घर आकर सबको प्रसाद बांटकर खुद प्रसाद ग्रहण करती है और इस प्रकार अपने यह आस्था के पर्व को समाप्त करती है, तोड़ती है प्रसाद खाकर। दोस्तों, अगर आपके मन में भी सूर्य भगवान के प्रति आस्था है और करना चाहते हैं तो घाट पे जाके जरूर इस पर्व को कैसे किया जाता है वो देखें। तो दोस्तों, छठ पर्व के बारे में मेरी ये जानकारी आपको कैसी लगी वो कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। अगर मेरी ये बातें अच्छी लगी छठ पर्व के महत्व के बारे में और लोग इसे कैसे करते हैं, कैसे समाप्त करते हैं, तो मेरे इस चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.